जनता ने ये जनादेश दिया है कि ये गोडसे का देश नहीं है, ये गांधी का देश है। ये देश अहिंसा से चलेगा, ये देश संविधान से चलेगा।
अभी तक जो रुझान आ रहे आए हैं, ये जनता का जनाक्रोश और गठबंधन प्रत्याशियों के प्रति उनका समर्थन और वो परिलक्षित हो रहा है। बहुत बड़े मार्जिन से, अंतर से जो है गठबंधन के प्रत्याशी जीतेंगे, ऐसा
इस बार जनता ने चुनाव लड़ा है और हमारे जनपद की चार सीटें हैं और चार में से तीन पे हम लोग जीत रहे हैं। भारी।
एग्जिट पोल वालों ने जहां सीटें दस रहा है वहां तो सोलह दे रहे थे। एग्जिट पोल वालों का तो एग्जिट पोल वालों ने पोस्टमार्टम पहले कर दिया था, तो एग्जिट पोल की पोल तो पहले खुल गई थी।
अरे गठबंधन का तो आप देख रहे हैं, सारे चैनल दिखा रहे हैं, बयालीस सीट दिखा रहे हैं वो, लेकिन हम कम से कम पचपन सीटें जीत के आएंगे।
Sitapur में मतगणना के रुझान जैसे ही आना शुरू हुए, आपको बता दें सबसे पहले जो खबर आई कि जो है पोस्टल बैलेट खुले हैं और उनमें गठबंधन के प्रत्याशी जो है आगे चल रहे हैं। जैसे ही ये खबर आई, आपको बताएं सपाई खेमे में हल्की सी मुस्कान नजर आई कि जो है हाँ अच्छी शुरुआत हुई है। वहीं जो भाजपाई खेमा यहाँ पर बनाया गया है वहाँ पर जो है उस समय गंभीरता, निराशा नहीं कहा जाएगा, लेकिन हाँ गंभीरता देखी जा रही थी। लेकिन अब जैसे जैसे जो है सूरज का तापमान बढ़ रहा है, जैसे जैसे समय बढ़ रहा है और गठबंधन प्रत्याशी की लीड बढ़ रही है, आपको बता दें दोनों खेमों के जो नज़ारे हैं वो बदलते नजर आ रहे हैं। सपा खेमे में जहां आपको उत्साह नजर आ रहा है, एक टर्म जो काफ़ी चर्चित हुआ लोकसभा चुनाव के दौरान, खटाखट खटाखट, तो सपा के खेमे में वो वर्ड आपको जो है लहराता नजर आ रहा है। हमारे साथ सपा के जो है गठबंधन के कुछ जो है नेता यहाँ पर मौजूद हैं। पूर्व कैबिनेट मंत्री रामहेत भारती जी हैं, सपा जिलाध्यक्ष छत्रपाल यादव जी हैं, वर्तमान एम एल सी जो है जासमीन अंसारी जी हैं और जो है कांग्रेस के जो जिलाध्यक्ष उत्कर्ष अवस्थी जी भी यहाँ मौजूद हैं, पूर्व सांसद रवि वर्मा जी भी यहाँ मौजूद हैं। हम इन सभी नेताओं से जानेंगे कि क्या उत्साह है और आगे क्या कुछ नजर आ रहा है, क्या इनका कहना है। सर, जो अभी तक के रुझान आए हैं, जो लीड गठबंधन प्रत्याशी की देखे, क्या कहेंगे आप?
ये अभी तक जो रुझान आ रहे आए हैं, ये जनता का जनाक्रोश और गठबंधन प्रत्याशियों के प्रति उनका समर्थन और वो परिलक्षित हो रहा है। बहुत बड़े मार्जिन से, अंतर से जो है गठबंधन के प्रत्याशी जीतेंगे, ऐसा जनता का आदेश।
सर, जो एग्जिट पोल आए थे उनसे जो माहौल बना, आज जो रुझान आए उनसे जो माहौल बना, आप क्या कहते हैं सर?
एग्जिट पोल वालों ने जहां सीटें दस रहा है वहां तो सोलह दे रहे थे। एग्जिट पोल वालों का तो एग्जिट पोल वालों ने पोस्टमार्टम पहले कर दिया था, तो एग्जिट पोल की पोल तो पहले खुल गई थी। सीटें जहां पच्चीस है राजस्थान में, वहां जो है एग्जिट पोल तैंतीस दे रहा था, तो एग्जिट पोल तो अपने आप में उनका खुलासा हो गया, पोस्टमार्टम तो उन्होंने अपने आप कर लिया। इसलिए जनता का जनादेश आ रहा है, बहुत बड़े पैमाने पर है, ये बहुत बड़े बदलाव की बयार है पूरे देश के अंदर है। और वो आपके जनपद sitapur, धौरहरा, मिश्रिख और आपका जो sitapur है लोकसभा, इसमें आपको दिखाई पड़ रहा है।
तो बहुत बड़े बदलाव की लहर है। हमारे साथ सपा की जिलाध्यक्ष जी मौजूद हैं, इसके अलावा कांग्रेस के जिलाध्यक्ष जी भी मौजूद। इन पर चारों सीटों की जिम्मेदारी थी यहाँ पर sitapur संसदीय sitapur जिले के अंतर्गत जो आने वाली थी। सर क्या कहेंगे, चारों जगह इस समय लीड नजर आ रही है, आप क्या कह रहे हैं सर?
सब सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद चैनल को के प्रति इनका जनता का आक्रोश था, उस आक्रोश को हम लोगों ने चुनाव लड़ा, हम लोगों क्षेत्र में गए तो देखा जनता चुनाव लड़ रही थी। इस बार इस बार जनता ने चुनाव लड़ा है और हमारे जनपद की चार सीटें हैं और चार में से तीन पे हम लोग जीत जीत रहे हैं, भारी बहुमत से यहाँ जीत रहे हैं और आपका मोहनलालगंज जीत रहे हैं और धौरहरा जीत रहे हैं। और ये जनता का जनादेश है और इसको हम लोगों को स्वीकार करना चाहिए, विपक्ष के लोगों को भी स्वीकार करना चाहिए। ये भारतीय जनता पार्टी ने जो ये दस साल में जो किया है उससे जनता ऊब गई थी और जनता ने इसको वोट में परिवर्तित करने का काम किया।
जनता ने जो है वोट में परिवर्तित करने का काम किया, जो उसका आक्रोश था। सर मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो उत्तर प्रदेश के जो रुझान आ रहे हैं अस्सी सीटों के, वहां पर जो गठबंधन का प्रदर्शन है, क्या कहते हैं सर आप?
अरे गठबंधन का तो आप देख रहे हैं, सारे चैनल दिखा रहे हैं, बयालीस सीट दिखा रहे हैं वो, लेकिन हम कम से कम पचपन सीटें जीत के आएंगे, कम से कम। और ये तो अभी शुरुआत हुई है, ये जनता का बदलाव है, ये पूरे देश का आक्रोश है, बीजेपी वालों के खिलाफ ये जनता का आक्रोश है। और जब सत्ताईस में विधानसभा का चुनाव आएगा, हम साढ़े तीन सौ सीटें माननीय अखिलेश, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अखिलेश जी के नेतृत्व में जीतने का काम हम लोग करेंगे और ये जनता प्रदेश की जिताने का काम करेगी।
तो ये सत्ताईस के चुनाव की भविष्यवाणी है कि जो आगे सत्ताईस का चुनाव आने वाला है वह काफी रोमांचक होना होने वाला है। सर, जो बड़े बड़े चर्चित नाम थे उत्तर प्रदेश में, जो रुझान आए हैं, बताया जा रहा है कि वाराणसी में एक वक्त आया कि जो है गठबंधन प्रत्याशी देश के प्रधानमंत्री को लीड कर रहे थे, आप सर क्या कहते हैं?
देखिए, भारत अंगड़ाई ले रहा है और जैसा कि उम्मीद की जा रही थी, आपके युवाओं ने अपने संकल्प से देश की सत्ता को पलटने के लिए काम किया है, जिसके रुझान चारों तरफ दिखाई पड़ने लगे हैं। जो टीवी पर अभी तक सामने आ रहा है, तो जो अहंकार था बीजेपी का, अब वो चकनाचूर हो चुका है। अब वो कहाँ तक पहुँचेंगे ये हम लोग को देखना है।
कांग्रेस जिलाध्यक्ष से हम ये जानना चाहेंगे कि सर, दो मुद्दे, एक रिजर्वेशन को लेकर के विपक्ष ने काफी मुद्दा बनाया और एक संविधान बचाओ का एक नारा जो है बहुत ज्यादा जमीन पर उतरा और युवा जो है रोजगार की बात कर रहे थे। आप सर क्या कहते हैं?
मेरा यही कहना है कि सत्यमेव जयते। आज आप यहाँ पे जितनी भीड़ है उनके चेहरों को देखिए, उनके आत्मविश्वास को देखिए। और मैंने सोशल media पर लिखा भी था कि इस बार प्रभु श्री राम और गंगा मैया दोनों झूठ से त्रस्त हैं और नाराज़ हैं, और जिसकी बानगी पूरे देश में आज दिखाई दे रही है। जनता ने ये जनादेश दिया है कि ये गोडसे का देश नहीं है, ये गांधी का देश है। ये देश अहिंसा से चलेगा, ये देश संविधान से चलेगा। और उसी संविधान और लोकतंत्र की रक्षा के लिए आज पूरे उत्तर प्रदेश सहित पूरे भारत के लोग, पूरे भारत का युवा आज जो है एकजुट हुआ है। और वर्तमान तानाशाही सरकार जो अपने अहंकार के आकंठ में डूबी हुई थी, उसको उखाड़ फेंकने का काम इस बार भारत की जनता करने जा रही है।
sitapur में जो परिणाम आ रहे हैं, आपने जमीन पर काम किया है, आपके नेतृत्व में आप सपा जिलाध्यक्ष, आप सब मिलकर के काम कर रहे थे जमीन पर, जो परिणाम आ रहे हैं सर क्या कहें?
sitapur की समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी दोनों पार्टियों के समस्त नेतागण, समस्त कार्यकर्तागण प्रारंभ से ही आश्वस्त थे कि इस बार विजय हमारी होगी, क्योंकि हमारी लड़ाई झूठ के विरुद्ध है। हम हम लोग सत्य के साथ खड़े हुए हैं। हम लोग लोकतंत्र को में भरोसा करते हैं, संवैधानिक मूल्यों में भरोसा करते हैं, और उसी पर आधारित होकर हमने ये लड़ाई लड़ी और परिणाम आपके सामने है।
तो ये यहाँ सपाई खेमे के जो है यहाँ पर बड़े बड़े जो नेता गठबंधन की ओर से यहाँ पर बैठे हैं। इसके अलावा सैकड़ों की तादाद में यहाँ पर समर्थक मौजूद हैं और उनके अंदर जो उत्साह, जैसे जैसे गठबंधन प्रत्याशी राकेश राठौर की लीड बढ़ती जा रही है, इस धड़े में जो है उत्साह जो है उत्साह का लेवल बढ़ता जा रहा है। और अगर हम बात करें तो सामने जो पंडाल है, यानी भाजपा प्रत्याशी के समर्थकों का जो पंडाल है, वहां जो शुरुआती गंभीरता देखी जा रही थी वो गठबंधन प्रत्याशी की लीड के साथ अब धीमे धीमे निराशा का रूप ले रही है। फिलहाल eye india लगातार हर मोमेंट पर जो है अपनी नज़र बनाए हुए है, वह भी हम अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे। तो कैमरे के पीछे हसन गोगा है और मैं अरुणेश अवस्थी, sitapur.
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye India.